तो आपने बहुत टाइप मेंटिनेंस किया होगा जैसे प्रेटिव मेंटिनेंस और ब्रेक्डाउन मेंटिनेंस तो चलिए आए आए देखते हैं प्रेटिव मेंटिनेंस वह मेंटिनेंस जो नियमीत रूप से एक्विमेंट के पार्ट पर परफॉर्म्ड किया जाता है नियमीत रूप से मतलब क्या जतीन महीने छे महीने या एक निर्धारी समय हम ले रहते हैं कि इतने समय पर हमको एक्विमेंट या मसीन का मेंटिनेंस कर कर सकते हैं तो क्या होता है प्रिवेंटिव मेंटिनेंस होता है जब अभी वर्किंग कंडिशन में हो मतलब कि हमारा मसीन सही हो प्रिवेंटिव मेंटिनेंस करने से अनस्वेटली ब्रेकडाउन से बचा जा सकता है मतलब कि हम सद्धेनल बेंडाउन आ जाता है तो उस सबस सकते हैं और हमारका प्रोडेक्शन पर कोई फेक्ट नहीं पढ़ेगा जैसे अग्जम्पल में परते आक छे महिने में एसबिवेसे के फिल्टर को और रिप्लेस करना है परते छे महिने में क्या कर सकते हैं कि हैसब ए सब्सक्राइब हम सेंसर लगा लेते हैं तो कूंन कर सकते हैं इसταν कि मेंटिनेंस किया जाता है उसे प्रडार प्रडों किया जाता है जब और की होता है जैसे फ्रेंट Department में इस तपिश सेंसर हमें यह बताते हैं कि हमको फिल्टर को कप रिफिलेश करना है जिससे उसकी को बढ़ाया जा सकता है breakdown maintenance जब equipment या मसीन काम ना कर रहा हो या तूठ चुका हो या वेकार हो चुका हो उसके बाद जो equipment या मसीन को ठीक करने के लिए जो maintenance करते हैं उसे जब हमारा कोई छीज मसीन या कोई कीमेंट खराब हो जाता है, उसके बाद हम जो मेंटीनेंस करते हैं, उसे ब्रिकडाउन मेंटीनेंस कहते हैं. तो हमारा ब्रेक्डाउन में नहीं जाएगा इसे हमारा प्रोडक्शन प्रेट्ट नहीं पड़ेगा तो अगर आपको पसंद आया था प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल राज्टी टोडियर हिंदी को सब्सक्राइब करना मत भुलिए तेंक्यों मैं आपके